नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग। इस वीडियो से हम लोग शुरू करेंगे Mechanical Engineering के इंटरव्यू से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस एंड आंसर की सीरीज को। इस सीरीज में हम वेरियस टाइप्स के क्वेश्चंस को देखेंगे जो कि Mechanical Engineering के इंटरव्यू में फ्रिक्वेंटली पूछे जाते हैं और उसको हम जो है ब्रीफ में डिस्कस भी करेंगे। आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा, तो बने रहिए आप हमारे साथ। आप इस सीरीज को फॉलो कर सकते हैं। ये जो है इसका पहला सेट है, इसमें ये वेरियस टाइप्स के जो है टॉपिक्स हैं, इनको हम डिस्कस करेंगे जो कि आपके स्क्रीन पे दिख रहा है। तो चलिए इस पार्ट को शुरू करते हैं और देखते हैं Mechanical Engineering के Technical Interview Questions and Answer। क्योंकि हम यहाँ पे बात कर रहे हैं Mechanical Engineering की, तो सबसे पहले हम जान लेते हैं कि Mechanical Engineering आखिर होता क्या है। Mechanical Engineering में क्या करते हैं बेसिकली हम जो है फिजिकल जो है मशीन्स होती हैं इनका जो है एनालिसिस करते हैं, इनमें जो है फोर्स का क्या इम्पैक्ट पड़ता है, इनके मूवमेंट में क्या इम्पैक्ट पड़ता है फोर्स को लगाने से। तो वेरियस टाइप्स के लोड का, वेरियस टाइप्स के मूवमेंट का हम जो है एनालिसिस करते हैं, स्टडी करते हैं। ये बेसिकली जो है एक ब्रांच है इंजीनियरिंग का जो कि कंबाइन करता है इंजीनियरिंग फिजिक्स को और मैथमेटिक्स को, जिसका हम यूज करते हैं मटेरियल साइंस को समझने में, डिजाइन को एनालाइज करने में, मैन्युफैक्चरिंग में, प्रोडक्शन में, मेंटेनेंस में और मैकेनिकल सिस्टम को जो है समझने में, स्टडी करने में हम यूज करते हैं। Mechanical Engineering में जो है बेसिकली फोर्स और मूवमेंट का ज़्यादातर रोल होता है और इनके बारे में हम स्टडी करते हैं। इनका किसी जो है पर्टिकुलर बॉडी पे, मूवमेंट पे क्या असर पड़ रहा है, हीट का क्या इफेक्ट पड़ रहा है, थर्मोडाइनमिक्स का क्या इफेक्ट पड़ रहा है, इन सब चीज़ों का हम स्टडी करते हैं। तो एक हो गया बेसिक अंडरस्टैंडिंग Mechanical Engineering का। अब हम अपना देखते हैं दूसरा क्वेश्चन। दूसरा क्वेश्चन है आपका यहाँ पे मैकेनिकल प्रॉपर्टीज क्या होती हैं, कुछ मैकेनिकल प्रॉपर्टीज के नाम बताइए। जो मैकेनिकल प्रॉपर्टीज होती हैं मटेरियल की, वो मटेरियल के मैकेनिकल स्ट्रेंथ को जो है इम्पैक्ट करती हैं और डिफरेंट टाइप्स के मैकेनिकल प्रॉपर्टीज़ के सहायता से ही हम क्या करते हैं, किसी भी मेटल को, किसी भी मटेरियल को मोल्ड करते हैं या उसको जो है एक सूटेबल शेप में हम जो है ढालते हैं। कोई भी मटेरियल है उस पर किस तरह का ऑपरेशन करना है, किस तरह का शेप देना है, वो जो है मैकेनिकल प्रॉपर्टी पे ही डिपेंड करता है। मैकेनिकल जो प्रॉपर्टीज होती हैं वो मटेरियल के बिहेवियर को जो है डिफाइन करती हैं कि मटेरियल जो है कि अगर हम उस पर लोड अप्लाई करते हैं तो वो किस तरह से उसको रिएक्ट करता है, किस तरह से उसका जो है रिस्पॉन्स देता है, ये जो है इससे हमको पता चलता है। सपोज करिए कोई मटेरियल है, अगर उस पर हम लोड अप्लाई करते हैं, थोड़ा सा ही लोड डालते हैं, अगर वो टूट जाता है तो इसका मतलब वो ब्रिटल है। अगर वो टूटता नहीं है, वो उस लोड को कुछ देर तक वियर कर लेता है तो हम कहेंगे ये क्या है, इलास्टिक है, यानी कुछ देर तक उसको वियर करता है, उसके बाद जो है वो फेल होता है। तो इस तरह से हम मैकेनिकल प्रॉपर्टीज को समझ सकते हैं। कुछ जो मोस्ट कॉमन मैकेनिकल प्रॉपर्टीज हैं वो इस तरह से हैं: strength, elasticity, plasticity, hardness, toughness, brittleness, stiffness, ductility, malleability, cohesion.
Impact strength, fatigue, creep, ये जो है कुछ कॉमन मैकेनिकल प्रॉपर्टीज हैं जो कि मोस्टली हम इनके बारे में अध्ययन करते हैं। मैकेनिकल प्रॉपर्टी के बारे में हम एक डिटेल वीडियो में डिस्कस करेंगे जो कि इस वीडियो के बाद आएगी। अगला क्वेश्चन है हमारा, व्हाट इज़ पिटिंग. पिटिंग क्या होता है, पिटिंग से आप क्या समझते हैं? तो कोई पाइप है या कोई मटेरियल है, कोई प्लेट है, अगर उसमें स्मॉल होल हो जाता है कोरोजन की वजह से, जैसा कि आप इसको इस फिगर में देख सकते हैं, तो इस चीज़ को हम क्या बोलते हैं, पिटिंग बोलते हैं। और ये किस वजह से होता है, कोरोजन होता है। धीरे धीरे वहाँ का जो मटेरियल होता है, वहाँ का मटेरियल जो है क्षय होता है, उसका जो है डिस्ट्रक्शन होता है, तो वहाँ पे स्मॉल होल आ जाते हैं। और ये जो कोरोजन होता है वो क्यों होता है, जब जो वाटर और ऑक्सीजन का कांटेक्ट होता है, जिसमें साल्टी मिनरल भी होते हैं, तो इनके रिएक्शन से कोरोजन होता है और धीरे धीरे उस मटेरियल का क्षय होने लगता है, जिसकी वजह से हमारी पिटिंग आ जाती है। अगला क्वेश्चन है हमारा, how are the pneumatic system and the hydraulic system similar. ये दोनों कैसे सिमिलर हैं एक दूसरे से? देखिए, न्यूमेटिक सिस्टम में क्या होता है, हम एयर का यूज करते हैं, गैस का यूज करते हैं, जबकि हाइड्रोलिक सिस्टम में क्या होता है, हम हाइड्रोलिक ऑयल का यूज करते हैं। दोनों में जो ये फ्यूल होते हैं वो अलग-अलग होते हैं, उसमें गैस होता है और इसमें क्या होता है, फ्लूइड होता है, लेकिन दोनों का जो प्रिंसिपल है वर्क करने का वो है प्रेशर। न्यूमेटिक सिस्टम क्या होता है, वो आपका गैस के प्रेशर पे वर्क करता है, जबकि हाइड्रोलिक सिस्टम वो आपका जो होता है वो हाइड्रोलिक ऑयल जो होते हैं उनके प्रेशर पे वर्क करता है। अगला क्वेश्चन हमारा, व्हाट इज नर्लिंग. तो नर्लिंग क्या होता है, नर्लिंग बेसिकली एक मशीनिंग प्रोसेस होता है जो कि नॉर्मली जो है सेंटर लेथ पे परफॉर्म किया जाता है। नर्लिंग प्रोसेस में हम क्या करते हैं, एक क्रिस क्रॉस पैटर्न क्रिएट करते हैं जो कि आपका स्मूथ बार पे भी हो सकता है और किसी शेप के मटेरियल पे भी हो सकता है। और नर्लिंग प्रोसेस हम क्यों करते हैं, किसी भी मटेरियल पे, किसी भी बार पे, जहां हमको जो है एक एक्स्ट्रा ग्रिप यानी आ-, आपको अच्छे से मटेरियल को होल्ड करना है तो वहाँ पे आपको नर्लिंग जरूरी होता है, तो इस वजह से नर्लिंग प्रोसेस को करते हैं। ये आप देख सकते हैं, ये नर्लिंग प्रोसेस हो रहा है। इसके पैटर्न अलग-अलग होते हैं, कई तरह के पैटर्न होते हैं। डायमंड पैटर्न होता है, क्रिस क्रॉस पैटर्न होता है, लीनियर पैटर्न होता है। तो नर्लिंग के कई तरह के पैटर्न होते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, what is mean by greenfield project. जब भी आप इंटरव्यू में जाते हैं तो कभी-कभी इंटरव्यू में पूछ लिया जाता है कि ग्रीन फील्ड प्रोजेक्ट क्या होता है, ब्राउन फील्ड प्रोजेक्ट क्या होता है। तो ये एज ए Mechanical Engineer आपको इसके बारे में जानकारी होनी चाहिए। तो ग्रीन फील्ड प्रोजेक्ट होता है जो स्क्रैच से बनता है और जो कि इन्वायरमेंट को ध्यान में रखते हुए इन्वायरमेंट फ्रेंडली बनाया जाता है, उनको हम ग्रीन फील्ड प्रोजेक्ट कहते हैं, जो कि पॉल्यूशन क्रिएट नहीं करते हैं। और ब्राउन फील्ड प्रोजेक्ट क्या होते हैं, ब्राउन फील्ड प्रोजेक्ट जो होते हैं जो कि आपके स्क्रैच से नहीं बनते हैं, कोई प्रोजेक्ट है वो बंद है, अगर उसको आप रिनोवेट करते हैं दोबारा से उसको सही करके और उसको एक फाइनल स्टेज पे देते हैं, वो उसको आप फिर से स्टार्ट करते हैं, तो उस तरह के प्रोजेक्ट को हम ब्राउन फील्ड प्रोजेक्ट कहते हैं, जहाँ पे आप स्क्रैच से इन्वेस्टमेंट नहीं करते हैं। और उस तरह के प्रोजेक्ट जो होते हैं वो ज़्यादातर आपके इन्वायरमेंट फ्रेंडली नहीं होते हैं। अगर ग्रीन फील्ड प्रोजेक्ट का एक रियल एग्जांपल बताऊं तो आपने सुना होगा नोएडा में जेवर में एयरपोर्ट बन रहा है, जो कि एक ग्रीन फील्ड एयरपोर्ट है, जो कि स्क्रैच से बनाया जा रहा है। स्विट्जरलैंड की राजधानी ज्यूरिख की एक कंपनी है जो कि एयरपोर्ट बनाती है, वो उस एयरपोर्ट को बना रही है। अगला क्वेश्चन है हमारा, what is the importance of tolerance in engineering. Engineering में जो है टॉलरेंस की ज़रूरत क्यों पड़ती है, ये क्यों इतना इम्पोर्टेंट होता है। जैसा कि हम लोग जानते हैं कोई भी चीज़ जो होती है वो आइडियल नहीं होती है। कोई भी डिज़ाइन हो या कोई भी काम हो जो कि आइडियल नहीं होता है, कुछ ना कुछ उसमें प्रो एंड कॉन्स ज़रूर होते हैं। तो ऐसे ही जब हम किसी प्रोडक्ट को डिज़ाइन करते हैं, किसी पार्ट को डिज़ाइन करते हैं मैन्युफैक्चर करने के लिए, उसमें हम टॉलरेंस का यूज करते हैं। जब हम टॉलरेंस नहीं देते हैं किसी भी प्रोडक्ट में, डिज़ाइन में, तो इससे क्या होता है, जो रिजेक्शन के चांसेस होते हैं वो ओवरऑल बढ़ जाते हैं और उससे हमारी जो कॉस्ट होती है वो इफेक्ट हो जाती है, कॉस्ट भी हमारी बढ़ जाती है। रिवर्किंग कॉस्ट होता है, ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट होता है, लेबर कॉस्ट होता है, इस सारी इंक्लूड करके रिजेक्शन की वजह से हमारे जो कॉस्ट बढ़ जाती है। तो इसीलिए कॉस्ट को मिनिमाइज करने के लिए, रिजेक्शन को कम करने के लिए हम टॉलरेंस का यूज करते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, what do you mean by annealing. आप एनलिंग प्रोसेस से क्या समझते हैं? एनलिंग जो है एक हीट ट्रीटमेंट प्रोसेस है जिसमें हम मटेरियल को क्या करते हैं, उसके रिक्रिस्टलाइजेशन टेम्परेचर के ऊपर जो है हीट करते हैं और उसको जो है धीरे-धीरे कूल करते हैं। जनरली हम इसमें एयर कूलिंग का यूज करते हैं, जिससे क्या होता है उस मटेरियल का जो माइक्रो स्ट्रक्चर होता है, जो अंदर के मॉलिक्यूल्स होते हैं उनका जो स्ट्रक्चर होता है वो चेंज होता है, और जिससे बहुत सारी जो मैकेनिकल और इलेक्ट्रिकल प्रॉपर्टीज है वो मटेरियल उस तरह के प्रॉपर्टीज को क्या करता है, एक्वायर कर लेता है, गेन कर लेता है। टिपिकली एनलिंग जो किया जाता है वो हार्डनेस को रिड्यूस करने के लिए, डक्टिलिटी को इंक्रीज करने के लिए और जो मटेरियल में वेरियस टाइप के इंटरनल स्ट्रेस होते हैं इनको रिमूव करने के लिए किया जाता है। और जब इस तरह की मैकेनिकल और इलेक्ट्रिकल प्रॉपर्टी जो मटेरियल गेन कर लेता है तो मशीनिंग करने में हमको आसानी होती है और वो मटेरियल जो होता है हीट को जो है बियर कर लेता है आसानी से। तो ये जो सब जो है बेनिफिट होते हैं एनलिंग प्रोसेस के। एनलिंग क्या है, एक हीट ट्रीटमेंट प्रोसेस है। अगला क्वेश्चन है हमारा, what are the types of instrument. Instrument basically कितने तरह के होते हैं? तो इंस्ट्रूमेंट बेसिकली जो है दो तरह के इंस्ट्रूमेंट होते हैं। एक होता है आपका वेरिएबल इंस्ट्रूमेंट, दूसरा होता है आपका एट्रीब्यूट इंस्ट्रूमेंट। वेरिएबल इंस्ट्रूमेंट क्या होता है, ऐसे इंस्ट्रूमेंट जिसमें जो है हमको मेजर करने में न्यूमेरिकल फॉर्म में जो है वैल्यू मिलती है उसको हम क्या कहते हैं, वेरिएबल इंस्ट्रूमेंट कहते हैं। जैसे आपका हो गया vernier caliper, micrometer, height gauge, profile projector, इस तरह के जो इंस्ट्रूमेंट होते हैं जो कि हमको न्यूमेरिकल वैल्यू प्रदान करते हैं उनको हम क्या बोलते हैं, वेरिएबल इंस्ट्रूमेंट बोलते हैं। और एट्रीब्यूट इंस्ट्रूमेंट क्या होता है, ऐसे इंस्ट्रूमेंट जिनका मेजरमेंट करने पे हमको जो वैल्यू मिलती है वो न्यूमेरिकल फॉर्म में नहीं मिलती है, उसको हम क्या कहते हैं, एट्रीब्यूट इंस्ट्रूमेंट कहते हैं। इस तरह के गेज का क्वालिफिकेशन होता है गो और नो गो, यानी अगर वो मटेरियल सही है, गेज पास कर रहा है तो हम गो, यानी मटेरियल ओके है, हमारा प्रोडक्ट सही है। अगर नो गो, अगर वो इंस्ट्रूमेंट पास नहीं कर रहा है, क्वालिफाई नहीं कर रहा है, तो इस तरह के मटेरियल को हम क्या बोलते हैं कि वो रिजेक्ट है। तो इसमें जो क्वालिफिकेशन होता है एट्रीब्यूट इंस्ट्रूमेंट में वो होता है गो और नो गो का। जैसे हो गया आपका plug gauge, thread gauge, special plug gauge, thread plug gauge, snap gauge, slip gauge, इस तरह के वेरियस इंस्ट्रूमेंट आपके जो है एट्रीब्यूट इंस्ट्रूमेंट के अंतर्गत आते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा, what is the difference between petrol engine and diesel engine. Petrol engine और डीजल इंजन में क्या डिफरेंस होता है? डीजल इंजन और पेट्रोल इंजन दोनों बेसिकली आईसी इंजन होते हैं, यानी इंटरनल कंबस्शन इंजन होते हैं। लेकिन यहाँ पे एक बेसिक डिफरेंस होता है। डीजल इंजन में क्या होता है, जो इग्निशन होता है वो टेम्परेचर जब बढ़ता है फ्यूल का, उसकी वजह से इग्निशन होता है और कंबस्शन हमारा स्टार्ट हो जाता है। लेकिन जो पेट्रोल इंजन में क्या होता है, वहाँ पे हम स्पार्क प्लग का यूज करते हैं इग्निशन के लिए। तो ये जो है बेसिक डिफरेंस होता है डीजल इंजन और पेट्रोल इंजन में। अगला क्वेश्चन है हमारा, what is the meaning of auto ignition temperature. Auto ignition temperature से आप क्या समझते हैं? तो किसी भी मटेरियल का, किसी भी सबस्टांस का वो लोवेस्ट टेम्परेचर आपको याद रखना है। लोवेस्ट टेम्परेचर जिसपे वो क्या होता है, इग्नाइट होना स्टार्ट हो जाता है विदाउट एक्सटर्नल इग्निशन के। विदाउट हम किसी भी एक्सटर्नल सोर्स का यूज नहीं करते उसको इग्नाइट करने के लिए, जैसे स्पार्क प्लग हो गया। तो ये जो टेम्परेचर होता है इसे हम क्या बोलते हैं, ऑटो इग्निशन टेम्परेचर। तो जैसे डीजल इंजन की हमने अभी ऊपर बात की ना, तो वो जब उसका ऑटो इग्निशन टेम्परेचर आता है तो वो जो है इग्नाइट होना स्टार्ट हो जाता है। ठीक, अगला क्वेश्चन हमारा, what do you mean by case hardening. Case hardening से आप क्या समझते हैं? केस हार्डनिंग बेसिकली एक प्रोसेस है, एक टेक्निक है जिससे हम क्या करते हैं, किसी मटेरियल के जो सरफेस होता है उसको हम हार्ड करते हैं, जबकि हम जो उसका जो अंदर का लेयर होता है, डीप लेयर होता है, उसको हम जो है रिमेन सॉफ्ट, यानी उसको हम सॉफ्ट रहने देते हैं। जो बाहरी उसका सरफेस होता है उसको हम हार्ड करते हैं। इसमें क्या होता है, कार्बन और नाइट्रोजन का यूज करते हैं उसके लेयर पे, जिस लेयर को हमको हार्ड करना रहता है, जिससे क्या होता है वो लेयर जो होता है मोर रेजिस्टेंस हो जाता है और ड्यूरेबल हो जाता है। चलिए एक वीडियो देखिए जिसमें जो है केस हार्डनिंग हो रही है।
दोस्तों ये आप देख सकते हैं ये जो है क्रैंक है और इसकी यहाँ पे हो रही है केस हार्डनिंग। एक क्रैंक जो है ट्रैक्टर में लगता है और यहाँ पे इसकी केस हार्डनिंग हो रही है। यहाँ पे बॉल टर्निंग हुआ है और उसकी केस हार्डनिंग हो रही है। केस हार्डनिंग करने के बाद हम इसको क्वेंच कूलिंग करते हैं, तुरंत इसको वाटर से कूल करते हैं। ये आप देख सकते हैं किस तरह से कूलिंग हो रही है। ये केस हार्डनिंग यहाँ पे हो रही है।
केस हार्डनिंग से पहले ये क्रैंक कुछ इस तरह से आपको दिखता है। यहाँ पे बॉल टर्निंग हुई है और चैम्फर लगा है। केस हार्डनिंग के बाद और ये इस तरह का आपको दिखने लगता है, ब्लैक कलर का थोड़ा हो जाता है, इसका केस हार्ड हो जाता है, जिससे कि इसमें जो कनेक्टिंग रॉड होता है वो जब चलता है तो इसमें टीयर एंड वियर कम आता है, तो इसलिए इसकी केस हार्डनिंग होती है।
अगला क्वेश्चन है हमारा, what is a CNC machine. CNC machine क्या होता है? सीएनसी मशीन का फुल फॉर्म होता है कंप्यूटर न्यूमेरिक कंट्रोल मशीन, जो कि एक ऑटोमेटिक मशीन होती है जो कि ऑपरेट की जाती है कंप्यूटर के प्री एग्जीक्यूटिव प्रोग्राम की सहायता से, जिसमें हम क्या करते हैं, चिप होता है उसमें हम जैसे प्रोग्रामिंग करते हैं ना कंप्यूटर साइंस में, कंप्यूटर में, उसी तरह से हम जिस प्रोसेस को हमको कराना होता है, जो भी प्रोसेस करना होता है उसकी हम प्रोग्रामिंग करते हैं और उसको चिप में डाल के कॉपी कर देते हैं मशीन में, और वो मशीन क्या होती है उस प्रोग्राम को एग्जीक्यूट करती है और वो आपका प्रोसेस करके देती है, उस मटेरियल पे जिस तरह का भी ऑपरेशन आपको करना है वो करके देती है। तो इस तरह के मशीन को हम क्या कहते हैं, सीएनसी मशीन कहते हैं, जो कि कंप्यूटर न्यूमेरिक कंट्रोल मशीन होती हैं। बहुत लोगों को ये कन्फ्यूजन होता है कि केवल जो सीएनसी मशीन होती है वो कंप्यूटर न्यूमेरिक मशीन होती है। सीएनसी मशीन ऐसी मशीन जो कि प्रोग्राम से चल रही हो, कंप्यूटर न्यूमेरिक कंट्रोल से ऑपरेट हो रही है, उसको हम सीएनसी मशीन कहेंगे। जिसमें आपका सीएनसी मशीन भी आता है, सीएनसी टर्निंग मशीन आ जाता है, सीएनसी टर्निंग लेथ आ जाता है, सीएनसी मिलिंग मशीन आ जाता है, वीएमसी आ जाता है। ये सारे मशीन जो है कंप्यूटर न्यूमेरिक कंट्रोल होती हैं। तो इस तरह से कई लोग को ऐसा लगता है सीएनसी सीएनसी मशीन होता है, जबकि वीएमसी सीएनसी मशीन नहीं होता है। तो ऐसा नहीं होता है, जो भी मशीन जो है कंप्यूटर न्यूमेरिक कंट्रोल से ऑपरेट हो रही है, प्रोग्राम से ऑपरेट हो रही है, उसको हम सीएनसी मशीन कहेंगे। वेरियस टाइप की होती हैं, जैसा कि अभी हम मैंने आपको नाम बताया। अगला क्वेश्चन हमारा, explain the difference between stress and strain. Stress जो होता है किसी मटेरियल का वो इंटरनल रेजिस्टिंग फोर्स होता है, जब वो मटेरियल एक्सपीरियंस करता है, जब हम कोई एक्सटर्नल फोर्स उस मटेरियल पे अप्लाई करते हैं। जबकि स्ट्रेन जो होता है वो मेजर ऑफ डिफॉर्मेशन होता है। सपोज करिए कोई रॉड है, उसको मैंने फोर्स अप्लाई किया तो उसकी जो ओरिजिनल लेंथ थी वो कुछ और थी, उसको फोर्स अप्लाई करने के बाद उसकी लेंथ कुछ और हो गई। तो जो ये इलोंगेशन हुआ मटेरियल में, इनका जो डिफरेंस होता है उसे हम क्या कहते हैं, स्ट्रेन कहते हैं। Change in length divided by original length, जो उसके लेंथ में चेंज आया और जो उसका ओरिजिनल लेंथ आया उसको डिवाइड करेंगे तो आपका स्ट्रेन आ जाएगा। स्ट्रेस जो होता है उसको मेजर करते हैं हम फोर्स पर यूनिट एरिया, जबकि स्ट्रेन जो होता है वो डायमेंशनल लेस क्वांटिटी होता है। अगला क्वेश्चन है हमारा, how is iron ore turned into steel. कैसे हम आयरन ओर की सहायता से स्टील को प्रोड्यूस करते हैं, इसी स्टील को बनाते हैं। तो इस प्रोसेस में क्या होता है, इस प्रोसेस में दो मेन एलिमेंट होते हैं, एक होता है आपका आयरन ओर, दूसरा आपका होता है कुकिंग कोल, जो कि कार्बन का ही एक रूप होता है। इसमें हम पहले क्या करते हैं, कुकिंग कोल को, आयरन को और इसके साथ हम जो लाइमस्टोन मिलाते हैं।
लाइमस्टोन हम इसलिए मिलाते हैं जो इसमें इम्प्योरिटीज रहती हैं उनको लाइमस्टोन क्या करता है, दूर कर देता है, अलग कर देता है। इनको एक साथ मिला के हम जो है ब्लास्ट फर्नेस में जो है इस मेल्टिंग करते हैं और इस प्रोसेस से हमको क्या मिलता है, मोल्टेन पिग आयरन, जिसको हम लेटर जो है कन्वर्ट कर देते हैं स्टील में। लाइमस्टोन जो है जैसा कि मैंने बताया जो इम्प्योरिटीज होती है उनको दूर करने में काम करता है ब्लास्ट फर्नेस में। जो माइल्ड स्टील होता है इसमें आपका संतानवे से निन्यानवे परसेंट आपका जो है आयरन होता है, बाकी जो है अदर एलिमेंट होते हैं। तो इस तरह से हम जो है आयरन ओर से हम स्टील को प्रोड्यूस करते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, what is gear, name different types of gear. Gear क्या होता है, कितने तरह के होते हैं, इसके बारे में बताइए। गियर बेसिकली एक ऐसा बिल होता है जिसमें हम तीथ बना देते हैं, उस चीज़ को हम गियर कहते हैं। गियर का बेसिकली हम यूज करते हैं पावर को ट्रांसफ़र करने में, दो रोटेटिंग जो शाफ्ट होते हैं उनका मोशन कराने में हम गियर का यूज करते हैं। एज पर रिक्वायरमेंट जिस तरह की हमको मोशन की ज़रूरत होती है, जिस तरह के पावर ट्रांसमिशन की ज़रूरत होती है, डिफरेंट टाइप्स के गियर का हम यूज करते हैं। तो गियर का बेसिकली काम होता है पावर को ट्रांसमिट करना और दो जो है कंपोनेंट के बीच के जो है मोशन को कराए रखना। एज पर एप्लीकेशन जिस तरह के हमको रिक्वायरमेंट होती है उस तरह के गियर का हम यूज करते हैं। और यहाँ पे डिफरेंट टाइप्स के जो गियर होते हैं आपका spur gear, bevel gear, helical gear, worm gear, rack and pinion gear, ये डिफरेंट टाइप्स के गियर होते हैं। इस फोटो में आप देख सकते हैं ये जो है गियर्स हैं, इनके नाम है और ये किस तरह के होते हैं ये आप देख सकते हैं। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, what is heat treatment and why it is done. Heat treatment process क्या होता है और इसको हम क्यों करते हैं। हीट ट्रीटमेंट जो होता है एक कॉम्बिनेशन ऑफ प्रोसेस होता है जिसमें वेरियस टाइप के प्रोसेस होते हैं, जिसमें हम क्या करते हैं मटेरियल की हीटिंग करते हैं और कूलिंग करते हैं। डिफरेंट टाइप के जो है कैरेक्टरिस्टिक्स को ऑब्टेन करने के लिए हम जो है हीट ट्रीटमेंट प्रोसेस करते हैं। बिना उसका केमिकल कंपोजिशन चेंज किए हम हीट ट्रीटमेंट प्रोसेस करते हैं, जिससे हमको डिफरेंट टाइप के जो है कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं, डिफरेंट टाइप के जो प्रॉपर्टीज होती हैं मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल, मैग्नेटिक, ये जो है प्रॉपर्टीज को गेन करने के लिए हम जो क्या करते हैं हीट ट्रीटमेंट प्रोसेस करते हैं। जो पर्पज होता है हीट ट्रीटमेंट का वो होता है जिससे हमको हार्डनेस इंप्रूव करना है तो हम हीट ट्रीटमेंट प्रोसेस करेंगे। अगर हम मटेरियल को सॉफ्ट बनाना है तो हम हीट ट्रीटमेंट प्रोसेस कर सकते हैं। अगर मटेरियल कोई जो है मेटल है, अगर उसको हम मशीन फ्रेंडली बनाना है तो इसके लिए हम हीट ट्रीटमेंट प्रोसेस करते हैं। अगर उसके ग्रेन साइज यानी जैसे कि हमने रिक्रिस्टलाइजेशन टेम्परेचर की बात की, जिसमें जो है उसके क्रिस्टल क्या होते हैं रिक्रिस्टलाइज हो जाते हैं, तब हम हीट ट्रीटमेंट प्रोसेस करते हैं। अगर मेटल को हमको अगर बेटर बनाना है कि ताकि वो हीट को अच्छे से बियर कर सके, कोरोजन को बियर कर सके, तो इसके लिए हम हीट ट्रीटमेंट प्रोसेस करते हैं। अगर मेटल में मटेरियल में इंटरनल स्ट्रेस है उसको हम रिमूव करने के लिए हीट ट्रीटमेंट प्रोसेस करते हैं। जो हीट ट्रीटमेंट प्रोसेस होता है जनरली इस वे में जो है फॉलो होता है। ये जो है सारे जो है हीट ट्रीटमेंट प्रोसेस होते हैं, जैसे आपका नॉर्मलाइजिंग हो गया, एनलिंग हो गया, जैसे कि अभी हमने देखा annealing, spheroidizing, hardening, tempering, Surface arc case hardening, ये जो है हीट ट्रीटमेंट प्रोसेस होते हैं जिसके द्वारा हम डिफरेंट टाइप्स के मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल, मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज को हम गेन करते हैं एज पर एप्लीकेशन। अगला क्वेश्चन हमारा, बॉइलिंग पॉइंट और मेल्टिंग पॉइंट के बीच में क्या डिफरेंस होता है बताइए। जिस पॉइंट पे कोई सॉलिड मटेरियल सॉलिड स्टेट्स को छोड़ के लिक्विड स्टेट में जाता है तो इस तरह के पॉइंट को हम क्या कहते हैं, मेल्टिंग पॉइंट करते हैं। और इस तरह के टेम्परेचर को हम क्या कहते हैं, मेल्टिंग टेम्परेचर बोलते हैं। जबकि अगर कोई लिक्विड मटेरियल जो होता है वो लिक्विड स्टेज को छोड़ के गैसीय स्टेज में अगर जाता है तो उस पॉइंट को हम क्या बोलते हैं, बॉइलिंग पॉइंट बोलते हैं। और जिस टेम्परेचर पे वो लिक्विड स्टेट से गैसियस स्टेट में जाता है उस टेम्परेचर को हम क्या बोलते हैं, बॉइलिंग टेम्परेचर बोलते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा, how does carbon affect the property of steel. Carbon जो है कैसे स्टील के प्रॉपर्टी को अफेक्ट करता है। कार्बन कंटेंट कम होगा तो क्या होगा, कार्बन कंटेंट अगर ज़्यादा होगा स्टील में तो क्या होगा, ये कैसे इफेक्ट करता है। अगर किसी स्टील में कार्बन कंटेंट अगर ज़्यादा होता है तो उसकी डिग्री ऑफ हार्डनेस क्या होती है, बढ़ जाती है, यानी वो मटेरियल ज़्यादा हार्ड हो जाता है और उसका मेल्टिंग पॉइंट क्या हो जाता है, लोअर हो जाता है। लेकिन यहाँ पे आपको एक कन्फ्यूजन हो सकता है। टिपिकली क्या होता है, कार्बन कंटेंट के बढ़ने से जो मेल्टिंग पॉइंट होता है वो हायर हो जाता है, लेकिन स्टील के केस में ऐसा नहीं होता है। स्टील के केस में जो है कार्बन कंटेंट अगर बढ़ता है तो मेल्टिंग पॉइंट जो है कम हो जाता है। ऐसा क्यों हो जाता है? क्योंकि जो जो उसमें कार्बन होता है यानी एफ ई और सी यानी आयरन और कार्बन के बीच में जो बॉन्ड होता है वो वीकर हो जाता है, इस वजह से मेल्टिंग पॉइंट जो है कम हो जाता है। अगर कार्बन कंटेंट स्टील में कम होता है तो इसको हम आसानी से फोर्ज कर सकते हैं, इसको आसानी से हम फोर्ज वेल्डिंग कर सकते हैं। तो ये जो है कार्बन का इफेक्ट होता है स्टील में। अगला क्वेश्चन हमारा, what is the difference between nozzle and diffuser. जैसा कि हम मैकेनिकल में पढ़ते हैं नोजल और डिफ्यूजर के बारे में, तो इनका नोजल और डिफ्यूजर में जो है बेसिक डिफरेंस क्या होता है, तो यहाँ पे चलिए समझते हैं। नोजल बेसिकली एक डिवाइस होता है जो क्या करता है, जो फ्लूइड होता है, जो लिक्विड होता है, उसकी जो वेलोसिटी होती है उसको क्या कर देता है, इंक्रीज कर देता है। जबकि जो उसका प्रेशर होता है, उस फ्लूइड का प्रेशर जो होता है वो डिक्रीज होता है। जबकि डिफ्यूजर में क्या होता है, डिफ्यूजर क्या करता है, फ्लूइड के जो वेलोसिटी होती है उसको जो है डिक्रीज कर देता है और उसके प्रेशर को इंक्रीज कर देता है। तो जहाँ पे भी हमको लो वेलोसिटी और हाई प्रेशर की ज़रूरत पड़ती है वहाँ पे हम डिफ्यूजर का यूज करते हैं। तो ये जो है बेसिक डिफरेंस होता है नोजल और डिफ्यूजर में, आप याद रख सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो में बस इतना ही। Thanks for watching. आपको वीडियो कैसा लगा आप ज़रूर फीडबैक दें। अगर कोई कन्फ्यूजन हो या कोई सजेशन हो तो वो भी आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thanks for watching, peace out.